जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कलश के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है नवरात्रि जो है वो शुरू हो गई हैं और ऐसे में बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि नवरात्रि में हमें कौन सा कलश रखना चाहिए, क्योंकि कलश जो है वो दो प्रकार के होते हैं, दो तरह के कलश जो है वो रखे जाते हैं। एक जो कलश होता है इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं, इसको कहते हैं दीप कलश। इसमें दीप जो दीप है वो प्रज्वलित किया जाता है, जो अनाज है या चावल है वो उस प्रकार से भरे जाते हैं, उसके ऊपर दीप जो है वो रख के और जलाया जाता है। तो ये होता है दीप कलश। और एक ये नारियल वाला कलश होता है, तो आप इसको नारियल कलश या श्री कलश या लक्ष्मी कलश के नाम से भी जान सकते हैं, क्योंकि जो जो नारियल होता है वो माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। तो आप इसको कई नामों से, जैसे श्री कलश हो गया, नारियल कलश हो गया, लक्ष्मी कलश हो गया, आप इसको इन तीन नाम से जान सकते हैं। साथ ही साथ ये है दीपक कलश, दीप कलश। तो, तो जो दीप कलश है वो हमें कब रखना चाहिए और नारियल कलश है वो हमें कब रखना चाहिए, आपके मन में ये सारे में ये सारी शंकाएं जो है वो चलती रहती हैं। तो आज मैं इस वीडियो में, छोटा सा ही वीडियो है, बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, छोटे से ही वीडियो में आपको सम्पूर्ण जानकारी जो है वो दे दूंगी। वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाए और आप नवरात्रि में अगर कलश की स्थापना भी कर रहे हैं या आगे आने वाली नवरात्रि में करेंगे या किसी भी पूजा में करेंगे तो आपको उसका मतलब जो है वो पता होना चाहिए। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कलश की, तो ये वही कलश है जब समुद्र मंथन हुआ था तो जो कलश है वो निकला था, तो ये वही कलश है। आप ये कलश जो है वो समझ सकते हैं। तो ये जो दो कलश हैं वो किस प्रकार से आपको रखना चाहिए, तो मैं एक एक करके आप सबको बता देती हूँ। सबसे पहले मैं श्री कलश की बात करती हूँ। मतलब ये जो है एक तरीके से ये मैं हटा देती हूँ और इस पे इस प्रकार से ये ये देखिए ये रख देती हूँ। तो ये हो गया आपका जो श्री कलश है वो इस प्रकार से। अगर आप इसमें नारियल रखते हैं ना तो इसको कहते हैं श्री कलश। मैं नीचे रख दे रही हूँ क्योंकि गिर सकता है। तो ये है आपका नारियल कलश। तो जो नारियल कलश है वो हम कब रखते हैं, तो जब हम कोई लंबी साधना करते हैं तब हमें जो नारियल कलश है वो रखना चाहिए। जैसे जैसे कोई भागवत महापुराण हो रहा है, रामायण हो रही है, या नवरात्रि के जैसे नौ दिन अभी चल रहे हैं, या आप किसी भी कुल देवी देवता की पूजा करते हैं, तब आपको ये नारियल कलश की स्थापना करना चाहिए। और नवरात्रि में क्योंकि नौ दिन की आराधना होती है माँ की, बहुत सारे लोग अखंड ज्योति नहीं जला पाते हैं, इसलिए आप जो नारियल कलश है वो रख सकते हैं। अगर पूजा ज़्यादा लंबी चले और आपको ये चीज़ का भ्रम है कि जो दीपक है वो बुझ सकता है, दीपक शांत हो सकता है, ऐसे में आपके पास सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आप नारियल कलश जो है वो रखें। बहुत सारे लोगों के यहाँ विवाह में, जैसे हमारे यहाँ जैसे शादी विवाह संपन्न होता है तो क्या होता है कि जब खाना बनना शुरू हो जाता है, जैसे ही खाना बनना शुरू होता है तो सबसे पहले कलश की स्थापना की जाती है। वैसे सब जगह होता है, बहुत सारे लोग देखे होंगे, बहुत सारे लोग नहीं देखे होंगे। तो जब खाना बनना प्रारंभ होता है तो कलश की स्थापना होती है। जब वो कलश रखा जाता है तब भी आप नारियल वाला ही कलश रखें, क्योंकि माँ लक्ष्मी जो हैं वो अन्नपूर्णा भी हैं, माँ लक्ष्मी माँ लक्ष्मी भी हैं, माँ लक्ष्मी के अनेक स्वरूप हैं। जब आप नारियल कलश रखते हैं तो आपके सारे काम जो हैं, सारी मनोकामनाएं जो हैं वो पूर्ण हो जाते हैं। तो एक प्रकार से मैं यूँ कहूँ कि जब हम नारियल कलश की स्थापना करते हैं तो हम अपनी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए नारियल कलश की स्थापना जो है वो करते हैं। तो जब हम कोई कार्य जो है, जैसे हम नवरात्रि के नौ दिन पूजा कर रहे हैं, माँ की आराधना कर रहे हैं, तो हमें माँ से कोई जो चीज़ है चाहिए, अगर माँ हम माँ से कुछ चीज़ मांग रहे हैं तो हमें नारियल की कलश की स्थापना जो है वो करनी चाहिए। तो नवरात्रि में हो गया आपके, या मान लीजिए जो भागवत है, रामायण है, या कुल देवी देवता की पूजा कर रहे हैं, या यूँ कहूँ कि जब आप कोई लंबी पूजा कर रहे हैं, किसी ज़्यादा दिन तक पूजा कोई होने वाली है और दीपक जो है वो बुझने का डर है, तो ऐसे में आप नारियल कलश की स्थापना करें, ठीक है। अब बात करूं दीपक कलश की, जो दो जो दीप कलश है इस प्रकार से ये ये देखिए, जो दीप कलश है, दीप कलश कब जलाया जाता है? जब हम दीप कलश जलाते हैं तो कोई एक दिन की पूजा हो गई, जैसे शिवरात्रि की पूजा हो गई, वट सावित्री की पूजा हो गई, सोमवती अमावस्या हो गई, गणेश पूजन हो गया, किसी कोई कार्य का उद्घाटन हो गया, गृह प्रवेश हो गया, या विवाह हो गया, या कोई भी एक दिन की पूजा। जैसे मान लीजिए कि हम कोई सुबह पूजा करने बैठे हैं, दो तीन घंटे में वो पूजा जो है वो समाप्त हो जाएगी, तो दो तीन घंटे हम इस दीपक की जो लौ है उसको देख के उसमें जो भी घी या तेल जो भी डालते हैं उसकी देखरेख अच्छे से कर सकते हैं। तो थोड़ी देर की जब हम पूजा करते हैं या एक दिन की पूजा करते हैं तब हमें दीप प्रज्वलित जो है वो करना चाहिए। अब चाहे हम जो दीप कलश है उसकी स्थापना करें और चाहे हम श्री कलश की, मान लीजिए कि जो नारियल कलश है उसकी स्थापना करें, हम दोनों तरह का जब कलश की स्थापना करते हैं तो हम सभी देव देवताओं का आवाहन करते हैं। और जब हम किसी भी देवी का या देवता का आवाहन करते हैं तो वो मान लीजिए पूर्ण रूप से आपकी पूजा के साक्षी होते हैं और आपकी पूजा में सम्मिलित होते हैं। इसलिए जब आप कई दिनों तक लंबी पूजा करने जा रहे हैं तो आपको नारियल कलश ही रखना है, और जब आप एक दिन की पूजा करें तो आपको जो दीप दीप कलश है वो रखना है। तो दोनों कलश में आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपके मन में अभी भी कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों, जय माता दी।